Hello dear learners, PG is here and welcome you in PG point. तो देखिए आज हम लोग आपका paper 1 का चैप्टर नंबर 7 करने जा रहे हैं। अगर मैं बुक की बात करूं तो बुक से, से मैंने ऑलरेडी इसका कोर्स पूरा कंप्लीट कर दिया है, पूरी बुक कंप्लीट कर दी है, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने वो देख लिया है तो वो तो बहुत बढ़िया बात है। हम्म? और उसके बाद में अगर मैं बात करूं उसके बाद में तो ईजी नोट्स ही हम आपको करा रहे हैं। इसमें पूरे आपके 13 चैप्टर्स हैं paper 1 में, यानी कि आज हम आपको जब चैप्टर नंबर 7 कंप्लीट करवा देंगे तो एटलीस्ट हम ये कह सकते हैं कि 50% ऑफ the syllabus मैंने आपको इजी नोट से भी कंप्लीट करवा दिए। हम्म? तो अब ये है कि आप खुद से पेपर सॉल्व करने, मॉडल पेपर सॉल्व करने के लायक हो चुके हैं। हम्म? तो बेहतर ये होगा कि अगर आपके पास नोट्स वगैरह हैं तो आप उनको पढ़िए, और इजी नोट्स हैं तो उसको पढ़िए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जिस पे लिखा हो कि ये पूछा गया उस पर ध्यान दीजिएगा। और अगर आपने PG Point application का कोर्स लिया हुआ है तो उसमें आपको नीचे कुछ मॉडल पेपर दिख जाएंगे, हाँ, जिसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। चैप्टर के एंड के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, जो हमने कहा था कि जैसे UNIT 1 के सारे इंपॉर्टेंट शॉर्ट और long questions दिए हैं, UNIT 2 के सारे केवल क्वेश्चंस दिए हैं, आप आंसर नहीं सोचिएगा दिए, हम साफ पहले ही बता दे रहे हैं आपको ना, केवल क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, मॉडल पेपर सॉल्व करने हैं, बस इतना करके चले जाइएगा। इजी नोट्स पढ़ लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा, है ना। जो मैं आपको यूट्यूब पे पढ़ा रही हूँ यही इम्पॉर्टेंट है। अगर आप इसको भी ध्यान से हमारे साथ पढ़ते हैं तो नो डाउट कि आपके कोई क्वेश्चन वहाँ पे शायद ही फंसे। हम्म? बस चीज़ों को ध्यान में क्या रखना है आपको, हेडिंग्स को ध्यान में रखना है, जो कहते हैं ना की पॉइंट्स होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं, उन चीज़ों को ध्यान में रखना है। तब जब आप अपने शब्दों को यानी कि तकनीकी रूप से प्रेषित करेंगे ना वहाँ पे, तो एग्जामिनर जब आपकी कॉपी चेक करेगा तो उस पर एक अलग इम्पैक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। बाकी आइए शुरू करेंगे आपका आज का चैप्टर नंबर 7। आज हम आपको इसमें दीर्घ और लघु सभी कुछ करा देंगे। बस हम आपको एक जानकारी और दे दें कि अगर अभी तक आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े तो PG Point के नाम से हमारा TELEGRAM CHANNEL है, आप हमसे वहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। और अगर आप हमें इंस्टाग्राम पे नहीं जुड़े तो PG Point official का नाम से हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, तो वहाँ पर हम थोड़ा सा अपनी व्यक्तिगत चीज़ें डालते हैं। तो अगर आप जिन व्यक्तिगत लाइफ से जुड़ना चाहते हैं तो PG Point official पे हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर 7 आपका जो है वो इम्पोर्टेंट है, है ना। इससे एक क्वेश्चन तो बनने ही है। क्या पूछा है, स्कूल यानी कि विद्यालय, उसके कार्य क्या होते हैं और उसका समाज से क्या संबंध है। जो स्कूल की बिल्डिंग होती हैं, जो डिज़ाइंस होती हैं, जो उनका डेकोरम एंड मेंटेनेंस होता है और उसके जो भी कंपोनेंट्स होते हैं, वो सब चीज़ें इसके अंतर्गत हम लोग क्वेश्चन आंसर्स के माध्यम से पढ़ रहे होंगे। तो एक बार सेशन को शेयर नहीं किया तो फटाफट से शेयर कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, और हमें आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतजार रहता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर किया करिए, because whenever I will give you a heart from this channel then I feel very glad. So देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है आपका, स्कूल या विद्यालय का अर्थ व परिभाषा बताते हुए उसके कार्यों की विवेचना कीजिए। देखो अब स्कूल या विद्यालय के विषय में तो कोई भी बच्चा लिख सकता है, लेकिन इसी आंसर को थोड़ा सा टेक्निकल रूप से प्रेषित करना ये एक टास्क होता है ना। तो स्कूल या विद्यालय का क्या अर्थ होता है तो ये समझिएगा। संस्कृत भाषा में जो विद्यालय है वो किसने मिलकर के बना है भैया? विद्याधन आलय से। अब ऐसे कोई बच्चा लिखना शुरू कर देगा कि स्कूल बहुत अच्छी चीज़ होती है, स्कूल में हमको शिक्षा दी जाती है, है ना, और स्कूल को हिंदी में विद्यालय कहते हैं, विद्यालय में हम लोग जाते हैं, हम बचपन में विद्यालय गए थे, मेरी कई यादें वहाँ से जुड़ी हुई हैं और विद्यालय की ही then है कि आज हम बीएड कर रहे हैं और हम आगे चल के एक शिक्षक बनना या शिक्षिका बनना चाहते हैं। विद्यालय से हमने बहुत कुछ सीखा। विद्यालय में हमारे एक अंजलि मैम थी, एक प्रियांशु सर थे, जिनसे हम बहुत जिस जिनसे हमें बहुत लगाव था। उन्होंने हमको ना सिर्फ पढ़ाया अपितु हमको जीवन के बहुत से पहलुओं के विषय में सिखाया। तो ये आंसर अगर आप लिख के आओगे ना तो एग्जामिनर समझ जाएगा कि आप पढ़ के नहीं आए हो, आप सिर्फ कॉपी भरने के लिए उसको चरित्र बता रहे हो, है ना। और अगर वही आंसर आप इस तरीके से लिख के आओगे जैसे कि अब हम आपको पढ़ा रहे हैं, तो उसका एक अलग इम्पैक्ट पड़ेगा, है ना। तो अगर इस तरीके से शुरुआत की जाए किसी चीज़ की जैसे अब हम पढ़ाने जा रहे हैं आपको, तो वो एक अलग कह सकते हैं इम्पैक्ट डालेगा। क्वेश्चन छः नंबर का होगा तो एग्जामिनर आपको एक ही नंबर देगा अगर आप उस तरह की कहानी लिख करके आओगे। और अगर आप ऐसा लिख करके आओगे <clears throat> तो एग्जामिनर आपको चार से पाँच, चार से साढ़े चार नंबर तक ज़रूर देगा, क्योंकि पूरे नंबर की आप अपेक्षा मत करिए, पूरे नंबर आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, चाहे आप जितना अच्छा आंसर लिखाओ। हम्म। देखिए स्कूल या विद्यालय के अर्थ की अगर मैं बात करूँ तो संस्कृत भाषा में विद्यालय जो आपका विद्याधन आलय से मिलकर के बना हुआ है, अर्थात विद्या का स्थान इस रूप में विद्यालय का प्रयोग किया जाता है। और विद्यालय को अंग्रेजी में क्या कहते हैं भैया? स्कूल कहते हैं। हम्म, अब मैम स्कूल शब्द कहाँ से आया? तो स्कूल शब्द की उत्पत्ति जो हुई है वो ग्रीक के S K H O L स्कॉल से हुई है, जिसका अर्थ क्या होता था? जिसका अर्थ होता था अवकाश, यानी कि प्राचीन यूनान में इन अवकाश के स्थलों को स्कूल कहा जाता था और अवकाश को आत्म विकास करने के स्थान के रूप में माना जाता था। ग्रीक देशों में ऐसे स्थान को विद्यालय कहा जाता था जहां अवकाश के समय विचार विमर्श अथवा वाद विवाद होता था, लेकिन बाद में यही स्थान सुनियोजित ढंग से क्या कहा गया, लेकिन बाद में जो आपके स्कूल होते थे एक तरीके से यही स्थान बाद में सुनियोजित ढंग से शिक्षा प्रदान करने वाले केंद्र के रूप में क्या हुए, परिवर्तित होंगे। फिलहाल इतनी बात समझ में आई कि विद्यालय का क्या अर्थ है। अब विद्यालय की अलग अलग विद्वानों ने अपने हिसाब से परिभाषाएं दी हैं, तो हमने आपको बताया कि कोई दो आप याद कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। हुमायूं कबीर के अनुसार क्या कहा गया कि विद्यालय सामुदायिक जीवन की अभिव्यक्ति। अब इससे ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज क्या होगी, विद्यालय सामुदायिक जीवन की अभिव्यक्ति है, है ना। किसने कहा? हुमायूं कबीर ने कहा। वहीं आपके टीपी नंद थे, इन्होंने क्या कहा, विद्यालय को ऐसा स्थान नहीं समझा जाना चाहिए जहाँ किसी निश्चित ज्ञान को सीखा जाए। आप ये नहीं सोचो कि बच्चा हमारा स्कूल जाएगा तो वो ए बी सी डी सीख के आएगा बस, है ना। तो ये नहीं सोचो, टीपी नन का कहना था। अपितु ये सोचो कि विद्यालय एक ऐसा स्थान है जहाँ छात्रों को क्रियाओं के उन विशेष रूपों के लिए प्रशिक्षित किया जाता है जो संसार में सर्वाधिक महत्व रखती हैं, ठीक है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ रॉस की, तो रॉस के अनुसार इन्होंने कहा कि विद्यालय वे संस्थाएँ हैं जिन्हें सभ्य मनुष्य द्वारा इस उद्देश्य से स्थापित किया जाता है कि समाज में सुव्यवस्थित और योग्य सहायता के लिए बालकों की तैयारी में सहायता मिले। वर्तमान समय में विद्यालय की छवि एक भवन के रूप में परिवर्तित होकर एक ऐसी सामाजिक संस्था के रूप में उभरी है जहाँ विद्यार्थी विभिन्न क्षेत्रों के जाति, धर्म, संस्कृत एवं जीवन शैली का परिचय प्राप्त करते हुए उनकी रुचियों, योग्यताओं एवं कौशलों का विकास करता है। निष्कर्षतः अगर हम बात करें तो विद्यालय एक ऐसा उपवन है जिसमें भैया देखो, अगर हम पूरा कंक्लूजन के रूप में बात कर लें कि विद्यालय क्या है, तो विद्यालय आपका एक ऐसा उपवन है, क्या कहा गया, एक ऐसा बाग बगीचा है जिसमें शिक्षक का रोल होता है एक माली की तरह, एक गार्डनर की तरह, है ना। शिक्षक एक माली की भूमिका में और विद्यार्थी रूप क्या होते हैं भैया, विद्यार्थी रंग बिरंगे पुष्पों के रूप में अपनी ज्ञान धारा से अभिसिंचन द्वारा इस प्रकार सुवासित करते हैं कि वे उपवन की शोभा बढ़ाने के साथ साथ अपने संपूर्ण पर्यावरण को निर्मल, पवित्र एवं जीवन बनाने का पुनीत कार्य करते हैं। ये एक तरीके से इन्होंने क्या किया है, कंपेयर कर दिया है। किसको कंपेयर कर दिया है, कहा है इन्होंने कि विद्यालय एक उपवन है जिसमें शिक्षक क्या है, एक माली है, है ना, और बच्चे क्या है, वो रंग बिरंगे विभिन्न प्रकार के पुष्प हैं, ठीक है। अब विद्यालय स्कूल के अपने कार्य भी होते हैं, तो विद्यालय के कार्यों को बेब्रेकर, थॉमसन और नैन्सी कैरी विद्वानों ने अपने अपने अनुसार वर्गीकरण किया। विद्यालय के कार्यों को दो भाग में विभाजित किया जाता है भैया। एक होते हैं आपके औपचारिक कार्य जिसको आप फॉर्मल वर्क बोल सकते हो ना, एक होते हैं आपके अनौपचारिक कार्य जिसको आप इनफॉर्मल वर्क भी बोल सकते हो। विद्यालय के औपचारिक कार्य कौन कौन से होते हैं मैम, तो हमने कहा देखो इसके अंतर्गत आता है मानसिक योग्यताओं का विकास, यानी कि विद्यालय के औपचारिक कार्यों की अगर मैं बात करूँ, फॉर्मल वर्क की अगर मैं बात करूँ, तो बच्चे का बुद्धि, विवेक, विचार शक्ति, इन सब का विकास, इन सबको समझने की योग्यताएं, इनको विकसित करना और उनके प्रशिक्षण पर बल देना, ये क्या है आपका औपचारिक कार्यों के अंतर्गत आ जाएगा। दूसरा है आपका संतुलित मस्तिष्क का निर्माण करना, संस्कृति का संरक्षण एवं हस्तांतरण करना, यानी कि जो आपका कल्चर है उसका कंजर्वेशन के साथ साथ उसका ट्रांसफॉर्मेशन करना, जैसे कि विद्यालय में बालकों को इतिहास, पुराण, धर्मशास्त्र, दर्शन एवं साहित्य आदि विषयों के अध्ययन के माध्यम से उनकी संस्कृति से परिचित कराया जाता है। आर्थिक कुशलता, नागरिकता का विकास, चरित्र का विकास, ये सब आपके फॉर्मल कार्य के अंतर्गत आ जाएँगे। विद्यालय आर्थिक दृष्टि से बालकों को कुशल बनाने का कार्य भी संपन्न करते हैं ना। भाई सीधी सी बात है, पढ़ लिख करके बच्चा क्या करेगा आगे चल के, या तो व्यवसाय, उद्योग, कुछ भी जो भी अपना वो करेगा, लेकिन उसका भावी जीवन सुखमय हो इस इसलिए उसको इस प्रकार की शिक्षा विद्यालय के द्वारा ही दी जाती है। नागरिकता का विकास, विद्यालय का ये उत्तरदायित्व है कि नागरिकों के गुणों का विकास वह अपने विद्यार्थियों में करे।
चरित्र के विकास की अगर हम बात करें तो विद्यालय में अनेक सामाजिक, सांस्कृतिक और शैक्षिक गतिविधियाँ होती रहती हैं। इन्हीं विविध क्रियाओं के द्वारा बालक के चरित्र का विकास होता है। नैतिक एवं चारित्रिक विकास सामाजिक परिस्थितियों में ही संभव होता है और विद्यालय बालकों को इसके योग्य अपेक्षित परिस्थितियाँ प्रदान करते हैं। अब ये तो हो गई औपचारिक, जो हमने आपको छह हेडिंग्स बताई। अगर मैं अनौपचारिक की बात करूँ तो अनौपचारिक के अंतर्गत क्या आएगा? शारीरिक कार्य। विद्यालय का एक कार्य बालकों के शारीरिक विकास के अवसर प्रदान करना है। आपने देखा होगा गेम पीरियड में लोगों को, बच्चों को खो, कबड्डी, योगा एंड ऑल सब करवाते हैं सुबह, तो वो सब आपका शारीरिक कार्य के अंतर्गत आएगा। सामाजिक भावना का विकास करना। विद्यालय समाज, आपको पता है विद्यालय क्या है भैया? समाज का एक लघु रूप होता है। तो बालकों में सामाजिक सहयोग, सहनशीलता, अनुशासन, सहानुभूति, सामाजिक चेतना, इन सब गुणों का भी विकास किया जाना चाहिए। और नो डाउट कि इन सब चीज़ों का विकास बच्चों के अंतर्गत होता रहता है विद्यालय में, है ना। ना डायरेक्टली रूप से तो इनडायरेक्टली रूप से होता है। संवेगात्मक विकास की अगर हम बात करें तो विद्यालय में अनेक क्रियाओं का आयोजन होता है। आपको पता है बच्चों के लिए देखो कितनी सारी कितनी सारी वर्कशिप एंड सेमिनार्स और सब चीज़ें का ऑर्गेनाइजेशन, है ना, ऑर्गेनाइज करते हैं ना टीचर्स, तो <clears throat> उसमें आप देखते होंगे संगीत, शैक्षिक यात्रा, हम्म, जो आपकी डिबेट कॉम्पिटिशन्स होते हैं, प्ले होते हैं, है ना, और प्रदर्शनियाँ लगती हैं, है ना, इन सब में बालकों के संवेगात्मक विकास में सहयोग देती हैं और विद्यालय की इन्हीं कार्यों के आधार पर हम समाज में इनका महत्वपूर्ण स्थान होता है। तो ये सब आपके किसके अंतर्गत आ गए? अनौपचारिक चीज़ों के अंतर्गत आ गए, है ना। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की देखो, ये तो आपने पढ़ लिया विद्यालय क्या होता है, उसके कार्य क्या होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि विद्यालय और समाज एक दूसरे पूरक एवं सहयोगी हैं, ये विस्तार से वर्णन करना है, या विद्यालय एवं समाज के संबंध को सविस्तार से वर्णन करिए। किसका किसका वर्णन करना है आपको कि स्कूल सोसाइटी से किस प्रकार से कनेक्टेड है, यानी विद्यालय और समाज के संबंध के विषय में। हम्म? तो देखो भाई, विद्यालय और समाज में संबंध की अगर हम बात बताएं तो इस तरीके से आपको हेडिंग तो बनानी ही बनानी है। साथ में विद्यालय समाज के छात्र के चरित्र विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विद्यालय में जो भी छात्र आते हैं वह अपने वर्तमान समाज का प्रतिबिंब होते हैं, इसलिए विद्यालय में शिक्षक का कर्तव्य है कि वह छात्र को सीखने सिखाने की प्रक्रिया में उसे इस योग्य बनाए कि वह अपने समाज का आदर्श उदाहरण पेश कर सके। विद्यालय विभिन्न क्षेत्रों में कुशल जनशक्ति का निर्माण करते हैं, जिससे उत्पादन में गुणात्मक व परिमाणात्मक सुधार होता है और समाज का आर्थिक विकास होता है। विद्यालय व्यक्तियों में व्यावसायिक कुशलता का भी विकास करते हैं, जिससे वह अपनी आजीविका स्वयं कमाने के योग्य बन सके। इन दोनों के बीच संबंध को दो बिंदुओं से समझा जा सकता है। पहला बिंदु देखो, समाज का विद्यालय पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि सोसाइटी का स्कूल पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, और दूसरा इसका जस्ट ऑपोजिट जो आपका स्कूल होता है उसका सोसाइटी पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है। सबसे पहले हम लोग किसके विषय में पढ़ेंगे कि समाज का विद्यालय पर क्या प्रभाव पड़ता है।
जो समाज है, जो सोसाइटी है, उसका स्कूल पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, इसके विषय में पढ़ेंगे। तो पहली बात तो समाज का विद्यालय पर सांस्कृतिक प्रभाव पड़ता है, राजनीतिक प्रभाव पड़ता है। मैम सांस्कृतिक प्रभाव कैसे पड़ता है? हमने कहा विद्यालय शिक्षा के उद्देश्य व पाठ्यक्रम समाज की संस्कृति से प्रभावित होते हैं जिसमें में वह स्थित है। पूरे विद्यालय परिवेश में उस समाज की संस्कृति प्रतिबिंबित होती है, है ना। आपने देखा होगा ऐसा तो नहीं सिर्फ हिंदू का बच्चा पढ़ेगा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हर कल्चर हर चीज़ें से संबंधित बच्चा पढ़ रहा है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ दिवाली सेलिब्रेट हो रही है स्कूल में, क्रिसमस है, दिवाली है, होली है, ईद है, सारे फंक्शंस, लोहड़ी एंड ऑल सब सेलिब्रेट होते हैं ना। तो सारी संस्कृति से जुड़ा हुआ हमको एक झलक देखने को मिलती है। वहीं अगर मैं राजनीतिक प्रभाव की बात करूँ तो समाज की राजनीतिक विचारधारा विद्यालय शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रम, अनुशासन और प्रशासन को प्रभावित करती है। प्रजातांत्रिक समाज होने के कारण भारतीय विद्यालय प्रजातांत्रिक नागरिकता व नेतृत्व के विकास के लिए प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। वहीं के अनुशासन, प्रशासन व पाठ्यक्रम पर भी इसकी छाप दिखाई देती है। नेक्स्ट वन is yours, आर्थिक प्रभाव, सामाजिक प्रभाव। अब देखो आर्थिक प्रभाव किस प्रकार से पड़ता है। यदि समाज की आर्थिक स्थिति अच्छी होती है तो वहाँ के विद्यालय भी सुविधाएं से संपन्न होते हैं। भारत में शिक्षा का उद्देश्य आर्थिक विकास है, है ना। कृषि प्रधान देश होने के कारण यहाँ कृषि को विद्यालय पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया है। स्पष्ट ये है कि समाज की आर्थिक स्थिति का विद्यालय पर प्रभाव पड़ता है। सामाजिक प्रभाव की अगर हम बात करें तो विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा सामाजिक समस्याओं के समाधान व सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन होती है। अतः विद्यालय पाठ्यक्रम में इसी विषय सामग्री को स्थान दिया जाता है जो इसमें सहायक होती है। भारतीय विद्यालयों में भारतीय विद्यालयों के पाठ्यक्रम में सामाजिक रूढ़ियों, अंधविश्वास, बढ़ती जनसंख्या, प्रदूषण तथा सांप्रदायिकता जैसी समस्याओं को दूर करने में सहायक विषय सामग्री को रखा गया है। भारत जिन धर्मनिरपेक्ष मूल्यों के कारण विश्व में अपना अलग स्थान बनाए हुए है, उन मूल्यों पर आधारित विषय सामग्री भी इसमें शामिल है। उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर कहा जाता है कि विद्यालय समाज को क्या करता है भैया, प्रतिबिंब करता है। अब तो ये आपने पढ़ लिया समाज पर विद्यालय का क्या प्रभाव था। अब इसका जस्ट ऑपोजिट हम आपको पढ़ाएंगे कि विद्यालय जो होता है, स्कूल जो होता है, इसका समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि impact of schools on society, है ना। तो सबसे पहला होता है संस्कृत की सुरक्षा एवं विकास। किसी भी समाज की संस्कृति तभी जीवित रहती है जब वह आने वाली पीढ़ी तक पहुंचती रहे। अच्छा, आपने देखा होगा, क्या देखा होगा, सपोज घर का एग्जाम्पल ले लो, आपने देखा होगा नई नई शादी हुई, जैसे हाँ आप लोगों के घर में वही जो फेस्टिवल है दूसरे तरीके से सेलिब्रेट किया जा सकता है और आपके सामने वाली फैमिली जो है उसके घर में दूसरे तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है। हम्म, यानी कि कुछ कल्चर में डिफरेंस होता है। लेकिन आपके यहाँ जब बहू आती है तो आ, जो सास होती है वो बहू को पूरी विधि विधान सिखाती हैं कि बेटा इस तरह से ये पूजा होती है, हमारे यहाँ ये त्यौहार इस तरीके से होता है। यानी कि उन्होंने क्या किया, अपने कल्चर को क्या किया, ट्रांसफॉर्म किया। लेकिन अब जो है ये काम किसका है, विद्यालय का है। तो अब भाई ये तो चलो रिचुअल्स हो गए, यहाँ पर बात की गई संस्कृति की, कल्चर की। हम्म, उसका ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होगा, तो ये कार्य विद्यालय कर रहे हैं। विद्यालय बच्चों को विश्व की विभिन्न संस्कृतियों से भी परिचित कराते हैं, जिससे वह कुछ नई बातें अपनी संस्कृति में जोड़ करके उसका विकास कर सकें। ठीक है, समझ में आई बात। समाज का आर्थिक विकास की अगर हम बात करें तो विद्यालय विभिन्न क्षेत्रों में कुशल जनसं जनशक्ति का निर्माण करते हैं, जिससे उत्पादन में गुणवत्ता गुणात्मक व परिमाणात्मक सुधार होता है और समाज का आर्थिक विकास होता है। सामाजिक परिवर्तन की अगर हम बात करें तो समाज की प्रगति के लिए नवीन सामाजिक परिवर्तन को स्वीकारना आवश्यक है। विद्यालय विद्यार्थियों में नवीन सोच का विकास करते हैं और उनकी रूढ़िवादिता व अंधविश्वासों को दूर करते हैं तथा उनके दृष्टिकोण को आधुनिक बना बनाते हैं। इस प्रकार विद्यालय समाज में परिवर्तन लाने के महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हम्म। सामाजिक प्रवृत्ति की अगर मैं बात करूँ तो विद्यालय समाज को, विद्यालय की बात की जा रही है यहाँ पर देखो, विद्यालय ही समाज को शिक्षा, उद्योग, चिकित्सा, प्रबंधन तथा अन्य क्षेत्रों में प्रतिभा संपन्न व्यक्ति उपलब्ध कराते हैं। एक बात बताओ, आज अगर कोई हड्डी का डॉक्टर है, है ना, और अगर विद्यालय ना हो, ये बड़े बड़े कॉलेज ना हो, अगर इस चीज़ की पढ़ाई ना करवाई जाए तो क्या फिर वो अगर ये हड्डी के डॉक्टर की डेथ हो गई तो फिर दूसरा हड्डी का डॉक्टर आगे चल के कहाँ से मिलेगा आपको, है ना। तो इसलिए ये बात कही गई कि जो बड़े बड़े क्षेत्रों में आपके चिकित्सा के क्षेत्र हो, चाहे प्रबंधन का क्षेत्र हो, चाहे उद्योग का क्षेत्र हो, तो यहाँ पर जो प्रतिभा संपन्न व्यक्ति होते हैं उनको उपलब्ध कौन करवाता है, विद्यालय। इससे समाज की को प्रगति को और अग्रसर होने में भी मदद मिलती है। समाज की समस्याओं के समाधान में मदद की अगर मैं बात करूँ तो विद्यालय विभिन्न विषयों को पाठ्य सामग्री व अन्य गतिविधियों के माध्यम से बच्चों में सामाजिक समस्याओं के प्रति जागरूकता उत्पन्न करते हैं, जिससे समाज को उनका समाधान करने में मदद मिलती है। भारत में विद्यालय समाज में फैली सांप्रदायिकता, प्रदूषण, मूल्य में आ रही गिरावट तथा बढ़ती जनसंख्या जैसी समस्याओं के समाधान में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। समाज की आवश्यकताओं को पूरा करना, जैसे समाज की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तथा सांस्कृतिक आदि सभी प्रकार की आवश्यकताओं को पूरा करने में विद्यालय मदद करते हैं। उपरोक्त तथ्यों के आधार पर यह स्पष्ट है कि विद्यालय व समाज एक दूसरे के पूरक व सहयोगी हैं। दोनों को परस्पर क्या कहा गया, यहाँ से आपने देखो विद्यालय का समाज पर क्या प्रभाव है और समाज का विद्यालय पर क्या प्रभाव है, आपने दोनों पढ़ लिया और दोनों से आपको क्या पता चला कि विद्यालय और समाज एक दूसरे के पूरक व सहयोगी हैं। दोनों का परस्पर सहयोग इन्हें शिक्षा की प्रभावशाली संस्था बनाने में मदद करता है और वर्तमान समय में इसका परस्पर संबंध क्या है भैया, अधिक प्रभावशाली है। ठीक है, देखो तो इस तरीके से आपके यहाँ से क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हो गया। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करूँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि विद्यालय भवन के निर्माण, साज सज्जा तथा रस रख रखाव का विस्तृत वर्णन कीजिए। तो विद्यालय भवन की अगर हम बात करें तो विद्यालय भवन अपने आप में ही एक बहुत बड़ा शब्द है ना। इसके अंतर्गत कितनी चीज़ें आ जाएंगी भैया? पहली बात तो आपकी जो स्कूल की बिल्डिंग है <clears throat> यानी कि इमारत, खेल के मैदान हो गए, फर्नीचर हो गया, यंत्र यानी कि जितने भी इक्विपमेंट्स आप लैब वगैरह में यूज़ करते हैं, पुस्तकालय, साज सज्जा, ये सब चीज़ें आती हैं। विद्यालय को प्राचीन काल से ही विद्या का मंदिर माना जाता है। क्या माना जाता है विद्यालय को? आज आप लोग कमेंट सेक्शन में ये लाइन लिखिएगा कि विद्यालय को विद्या का मंदिर माना जाता है। जब ये क्लास ओवर हो जाएगी तो हम आपके कमेंट्स देखेंगे, जिससे मुझे ये भी पता चलेगा कि ऐसे कौन से बच्चे हैं जो पूरी क्लास देखते हैं, वरना कुछ बच्चे तो शुरू के तीन मिनट देख के ही निकल जाते हैं। मेरे पास सारा डेटा शो करता है आप लोग कितनी देर क्लास कर रहे हो, है ना, कितने मिनट का है मेरा सेशन और कितने मिनट आप पढ़ रहे हो, सारी मक्कारी सब झलकता है। तो इसलिए मैं देखूंगी कि कितने बच्चों ने लिखा है। तो विद्यालय को प्राचीन काल से भैया क्या कहा जाता है? विद्या का मंदिर माना जाता है। अतः विद्यालय प्रबंधन द्वारा शिक्षकों एवं छात्रों के लिए ऐसा वातावरण उपलब्ध कराया जाता है जिससे वे स्वतंत्र रूप से कार्य कर सकें। विद्यालय का भवन तथा कक्षा कक्ष ऐसे होने चाहिए जो छात्रों को सहसा अपनी ओर क्या करें भैया, आकर्षित करें। हमने आपको बताया था ना, ऐसा एटमॉस्फेयर होना चाहिए जैसे ही बच्चा देखे तो उसको पढ़ने का मन होने लगे, लगे कि हाँ हम यहाँ पढ़ने के लिए आए। जैसे आप किचन में जाते हो, आपको पता है भैया यहाँ पे हमको कुछ खाने का मिलने वाला है, सेम वैसे ही छात्र अपना अधिकतर समय विद्यालय में ही व्यतीत करते हैं। अतः विद्यालय एक वहाँ का वातावरण ऐसा हो जो छात्रों को क्या रखे, बांधे रखे। निश्चित रूप से स्कूल ठोस आदर्शों का प्रतीक है, ये आध्यात्मिकता के लिए एक स्थायी भौतिक अभिव्यक्ति का साधन है। स्कूल का रूप और सौंदर्य आकर्षक हो होना चाहिए, ठीक है। अब जो आपके श्री के जी सैयदेन थे, इनके अनुसार क्या बताया गया, एक आइडियल स्कूल की डेफिनेशन दी गई और इन्होंने कहा कि एक आदर्श विद्यालय भवन अत्यंत विशाल व विस्तृत हो, इसकी कला आकृति नेत्रों को आकर्षक लगने वाली हो, है ना, एवं इसमें छात्रों को चलने फिरने की पूर्ण सुविधा हो, गांव या नगर में इसकी स्थिति इस रूप में हो कि लोग इस पर गर्व कर सकें। वास्तव में विकसित धनवान देशों में विद्यालय भवन इतने सुंदर हैं कि बालकों के लिए न केवल शिक्षा के अभ्युत्तम केंद्र हैं, अपितु समाज में भी अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान <clears throat> रखते हैं। विद्यालय भवन में अगर हम साज सज्जा की बात करें तो प्रत्येक विद्यालय में विविध प्रकार की साज सज्जा होती है। साज सज्जा के अभाव में कोई भी विद्यालय सुचारू रूप से अपने दैनिक कार्यों का संपादन नहीं कर सकता है। विद्यालय में उपलब्ध विभिन्न प्रकार की साज सज्जा को हम निम्नलिखित वर्गों में व्यक्त करते हैं। कैसे भैया, देखो तो फर्नीचर हो गया, विद्युत उपकरण, प्रयोगशाला उपकरण व सामग्री, कार्यालय साज सज्जा और अन्य सामानों के साज सज्जा संबंधी निम्नांकित व्यवस्थाएं प्रत्येक विद्यालय में की जानी चाहिए। अब देखो इससे संबंधित जो भी चीज़ें हैं, जो भी कह सकते हैं ना व्यवस्थाएं हैं, जो हर स्कूल में होनी ही चाहिए, है ना।
क्या क्या मैम होना चाहिए? तो हमने कहा पूरा साज सज्जा का लेखा जोखा करने के लिए एक स्टॉक रजिस्टर बनाया जाए, यहाँ विद्यालय कार्यालय में होना चाहिए, है ना। अलग अलग साज सज्जा के लिए अलग अलग प्रभारी नियुक्त किए जाने चाहिए। प्रभारी अपने पास एक आगत एवं निर्गत रजिस्टर रखे। साज सज्जा की सामयिक जांच की व्यवस्था हो, है ना। साज सज्जा की सफाई की पूरी व्यवस्था की जाए। साज सज्जा की समय समय पर मरम्मत भी की जाए। वर्ष के अंत में प्रत्येक प्रकार के साज सज्जा का भौतिक सत्यापन भी किया जाए। नाजुक, संवेदनशील तथा मूल्यांकन तथा मूल्यवान जो साज सज्जा है इसका प्रयोग हर व्यक्ति ना करे। मेज व कुर्सियों को क्रम संख्या दी जाए। साज सज्जा की उपयुक्त देखभाल तथा व्यवस्था विद्यालय के संचालन पर प्रभावी डाल प्रभाव डालती है, अतः इसकी देखभाल एवं व्यवस्था की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। और ये व्यवस्था कैसी हो, यह विद्यालय के आकार, उपलब्ध साधन तथा सुविधा प्रधानाध्यापक की प्रशासन क्षमता पर निर्भर करती हो। अब विद्यालय भवन के रखरखाव की अगर हम बात करें तो विद्यालय भवन एवं विद्यालय से संबंधित सामग्रियों की सुरक्षा व रखरखाव के लिए आवश्यक है कि प्रधानाध्यापक अध्यापक वर्ग से ही किसी को संरक्षक नियुक्त कर दे या फिर अध्यापकों की छात्रों को की मिलीजुली समिति बनाकर भी यह कार्य किया जा सकता है। इस समिति द्वारा समय समय पर समस्त सामग्रियों का निरीक्षण होते रहना चाहिए। सामान्य तौर पर विद्यालय में निम्न दुर्घटनाओं का भय रहता है। कैसे? आप देखो, कभी कभी अग्निकांड हो सकता है, अचानक किसी भाग गिरना, बिजली की समस्या आदि। इसके लिए उचित प्रबंधन होनी चाहिए विद्यालय में। विद्यालय भवन में रखरखाव संबंधी सामान्य सिद्धांतों का पालन करना चाहिए। पहली बात तो जहाँ तक हो सके, जहाँ तक संभव हो, विद्यालय भवन एक मंजिला हो। भवन की योजना विस्तारपूर्ण होनी चाहिए। विद्यालय निर्माण हेतु स्थान, भूमि, क्षेत्र, वायु, प्रकाश एवं अन्य संबंधित तथ्यों को ध्यान में रखना चाहिए। विद्यालय निर्माण में प्रयोग लाए जाने वाले द्रव्य उच्च स्तर एवं स्थायी प्रकृति के होने चाहिए। पानी की उचित व्यवस्था होनी चाहिए, साथ ही स्नानागार के स्थान पर उत्तम प्रबंध होना चाहिए। विद्यालय में खेल का मैदान विद्यालय के समीप या उसके भीतर ही होना चाहिए और विद्यालय भवन की योजना वैज्ञानिक एवं आधुनिक होनी चाहिए तथा नियमों भी, जो नियमों का भी उचित पालन होना चाहिए। स्कूल की स्थिति इस प्रकार हो कि छात्र को घर से दूर तक एक किलोमीटर से अधिक चलना हो ना पड़े, है ना। और उसके अंदर उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर विद्यालय में प्रबंध उचित व्यवस्था होनी चाहिए, जिस प्रकार की ऊपर डिस्क्राइब की मैंने, ठीक है। इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत आसानी से के साथ पूरा हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी कुछ बहुत खास नहीं है। इसमें पूछा गया विद्यालय भवन या निर्माण के आवश्यक घटकों का वर्णन करो या फिर विद्यालय की स्थिति की विवेचना करो। दो तरीके से आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसमें कुछ ऐसा है नहीं कि बहुत ध्यान से पढ़ा जाए। इसको देखो मैं पढ़ूंगी तो ही आप सिंपल सी लैंग्वेज लिखी हुई आसानी के साथ में समझ जाओगे। विद्यालय भवन निर्माण में कुछ मुख्य घटक तथा तथ्यों पर ध्यान दें अगर तो भवन योजना का प्रारूप, भैया भवन योजना किसी भी प्रकार के भवन के निर्माण के लिए आवश्यक है। वस्तुतः विद्यालय भवन का मास्टर प्लान योग्य अभियंता के द्वारा स्वीकृति होना चाहिए। तो पहली बात तो किस तरीके किस पर ध्यान देना देकर जो है विद्यालय का निर्माण होना चाहिए कि छात्रों की वर्तमान में संख्या क्या है, भावी वर्षों के लिए बढ़ती विद्यार्थी जनसंख्या के लिए।
<clears throat> कक्ष शैक्षिक कार्यक्रमों के लिए कक्ष, शिक्षणेतर प्रवृत्तियों के लिए, जैसे आप देखते होंगे ना सेमिनार हॉल वगैरह होते तो वही बात की जा रही है, वेबिनार सेमिनार हॉल जो होते विशेष कक्ष होने चाहिए और इन सब चीज़ों के लिए एक प्रॉपर मैनेजमेंट देखने वाला भी होना चाहिए। अब विद्यालय की स्थिति की अगर हम बात करें तो ऐसी जगह हो जहाँ पर बच्चों को स्वच्छ वायु मिले, शोरगुल ना हो, ये नहीं कि आप बिल्कुल चौराहे पे स्कूल खोल के रख दो, है ना। खेलकूद के लिए पर्याप्त स्थान होना चाहिए ताकि बच्चों को किसी प्रकार की कोई कठिनाई ना महसूस हो, बढ़िया सी रोड में हो स्कूल, है ना। विद्यालय भवन की नींव का धरातल, धरातल सतह जहाँ तक हो ऊंची हो, तभी वर्षा के दिनों में पानी आसपास नहीं भरना चाहिए बच्चों को, है ना। भवन की दिशा की अगर हम बात करें तो विद्यालय भवन बस्ती से दक्षिण पूर्व दिशा में हो तो उत्तम है। इस लाभ ये होगा कि यहाँ शीतकाल में धूप सीधी छात्रों को उपलब्ध होगी और वहीं ग्रीष्मकाल में सूर्य का प्रकाश सीधा भवन में प्रवेश नहीं करेगा और कक्षाओं में तेज हवाओं की दिशाओं में <laughs> जो है नहीं होनी चाहिए, ठीक है। विद्यालय सेवाओं की अगर हम बात करें तो जहाँ तक हो सके बच्चों को बिजली, पानी, इन सब की व्यवस्था नॉर्मली रूप से अच्छे से होनी चाहिए। भविष्य के विस्तार की संभावनाओं की अगर मैं बात करूँ तो भविष्य के विस्तार की संभावना विद्यार्थियों की संख्या पर निर्भर करता है तथा छात्र संख्या के अनुसार ही अतिरिक्त क्षेत्र पाठ्येतर प्रवृत्तियों के लिए भी होने चाहिए। वहीं अमेरिकन नेशनल काउंसिल ने एक छोटे से विद्यालय भवन के क्षेत्र के बारे में कहा है कि किसी माध्यमिक विद्यालय भवन के लिए जिसमें हज़ार विद्यार्थियों, बीस एकड़ भूमि तथा प्रत्येक पचास विद्यार्थी के लिए एक एकड़ अतिरिक्त भूमि उपलब्ध होनी चाहिए। अगर मैं विद्यालय भवन की योजनाओं की आपसे बात करूं तो भारत की आर्थिक सीमाओं में जहां शिक्षा का कुल आय का केवल चार प्रतिशत व्यय हो, जहां वहां विद्यालय भवन निर्माण से पहले अनेक प्रश्न उठते हैं। शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के संदर्भ में किए गए सर्वेक्षण के अनुसार आधे से अधिक विद्यालय बिना भवनों के चलते हैं। जहाँ भवन है, यदि वहाँ प्राथमिक आवश्यकताएं ही नहीं है तो आलीशान भवन की बात कल्पना मात्र प्रतीत होती है। किंतु वर्तमान समय में विद्यालय भवन पर ध्यान दिया जा रहा है, चाहे वह प्राथमिक विद्यालय हो या माध्यमिक हो या उच्च शिक्षण संस्थान हो। हम्म, अब तो एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद में चीज़ें सुधर भी नहीं है। नेक्स्ट है खुली हवा में विद्यालय हो, यानी कि जैसे कि यहाँ पर क्या बताया गया कि शिक्षण मात्र भवन में ही नहीं होता। आपने देखा होगा गर्मियों के दिनों में बच्चों को बाहर बढ़िया से पढ़ा देते हैं ना, जहाँ खुली हवा ठंडा हो, या फिर ठंड के दिनों में बच्चों की क्लासेस कुछ छोटे बच्चों की धूप वूप में भी लगवा देते हैं ना। तो बाह्य पर्यावरण में भी ये सहजता से हो, क्योंकि खुली हवा में इंद्रियों का अधिक सक्रिय करके ज्ञानार्जन कराया जा सकता है। प्रकृति स्वयं शिक्षक है, अगर आप ध्यान दो तो नेचर इज ऑल इज क्या कह सकते हैं हम, is a teacher in itself. यदि फिर प्राकृतिक पर्यावरण मिले तो उत्तम है। <clears throat> हमारे प्राचीन गुरुकुलों की शिक्षा वृक्षों के नीचे ही होती थी। आपने देखा होगा, आपने पहले के ज़माने में सुना होगा ना कि गौतम बुद्ध को इस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई, महावीर स्वामी को इस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो वो बात है क्योंकि उन लोगों की जो शिक्षा थी कुछ इस प्रकार से ही होती थी। रविन्द्रनाथ टैगोर का शांति निकेतन भी वृक्षों के तले कक्षा कक्ष वाला विश्वविद्यालय था, है ना। कक्षा कक्ष की अगर मैं बात करूँ तो विद्यालय भवन में कक्षा कक्षों की स्थिति, आकार तथा संख्या का भी ध्यान रखना चाहिए। कक्षा कक्ष लंबे चौड़े और कमरे की ऊंचाई में भी यथेष्ट होनी चाहिए। कमरों में आवश्यक मात्रा में दरवाजे, खिड़कियाँ, रोशनदान तथा अलमारियाँ रखी जाएं और बिजली की उचित व्यवस्था होनी चाहिए। विशिष्ट कक्ष जैसे भूगोल कक्ष, प्रयोगशाला, विज्ञान कक्ष, गृह विज्ञान कक्ष, मनोरंजन कक्ष आदि की रचना पर भी ध्यान अवश्य आवश्यक तथ्यों के आधार पर रखा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्यों? क्योंकि पिछली बार पूछा भी गया 2020 में कि विद्यालय भवन से आपका क्या तात्पर्य है। विद्यालय भवन निर्माण के आवश्यक तथ्यों का उल्लेख कीजिए और स्कूल भवन निर्माण के आवश्यक तथ्यों की विवेचना भी कीजिए। तो किस कुछ इस प्रकार की चीज़ें आपको इस वाले आंसर में करनी है। तो देखो भैया, स्कूल भवन निर्माण के आवश्यक तथ्यों की विवेचना कीजिए, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया तो सबसे पहले आपकी हेडिंग होनी चाहिए विद्यालय भवन। तो अभी हमने आपको बताया कि आज के विद्यालयों के पास अपना भवन होना चाहिए और उनमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो यही है कि विद्यालय में होना क्या-क्या चाहिए, कौन-कौन से तात्पर्य होने चाहिए। तो अगर मैं बात करूँ तो कौन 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 से चीज़ें वहाँ पर घटक होने चाहिए, तो विद्यालय भवन से तात्पर्य विद्यालय के मुख्य भवन, पहली बात तो जो उसकी बिल्डिंग है वही है, उसके अंदर प्रयोगशाला यानी कि वहाँ की लैब कैसी है, लाइब्रेरी कैसी है, हॉस्टल फैकल्टी कैसी है, है ना, क्रीड़ांगन अर्थात जो आपका क्रीड़ा स्थल है यानी कि प्लेग्राउंड, उद्यान, मैदान, ये सब चीज़ें सम्मिलित रूप से होनी चाहिए। प्रत्येक विद्यालय के लिए भवन का होना नितांत आवश्यक है। आज उन आदर्शवादियों की अव्यवहारिक दलीलें हास्यास्पद लगती हैं कि जब आश्रम व्यवस्था में भव्य भवनों की आवश्यकता नहीं थी तो आज क्यों है। आज की संपूर्ण परिस्थितियां उस समय की परिस्थितियों से भिन्न है। आज के विद्यालयों के पास अपना भवन होना चाहिए। विद्यालय भवन में निम्न भाग भी सम्मिलित होने चाहिए। क्या क्या सम्मिलित होना चाहिए तो ये देखो, नंबर एक, विद्यालय की मुख्य भवन तथा उसके विभाग भवन होने चाहिए, छात्रावास भवन होना चाहिए, पुस्तकालय खंड होना चाहिए, कर्मचारियों के लिए आवास गृह होना चाहिए, खेल के मैदान होने चाहिए, बाग बगीचे होने चाहिए, खुला मैदान, प्रयोगशाला और कृषि भवन जैसी चीज़ें होनी चाहिए। देखो इतनी बातें में से ऐसी कोई बात तो नहीं जो आपको नहीं समझ में आ रही है। आ रही है ना तो फटाफट से भैया सेशन लाइक करो, बैठे क्यों हो, शेयर क्यों नहीं कर रहे आप लोग? एग्जाम टाइम पे भी मुझे बताना पड़े तो, तो बेकार है। हम्म, अब विद्यालय भवन निर्माण के लिए आवश्यक तथ्य क्या क्या है, कि किस प्रकार के विद्यालय भवन का निर्माण कराया जाए या फिर विद्यालय भवन कैसा हो। ये प्रश्न प्रत्येक विद्यालय के जो संस्थापक होते हैं, जो मैनेजर होते हैं, इनके सम्मुख खड़ा होता है, किंतु इनका कोई समुचित उत्तर नहीं दिया जा सकता क्योंकि <clears throat> विद्यालय भवन की जो रचना है वो कई बातों पर निर्भर करती है और ये बातें संस्थापक या विद्यालय के साथ साथ पृथक हो सकती है। फिर भी कुछ ऐसे सिद्धांत हैं जिनका उल्लेख किया जा सकता है और जिनका ध्यान भवन निर्माण के समय रखा भी जा सकता है। सबसे पहली बात होती है स्थिति, यानी कि हम हम जो स्कूल खोलने जा रहे हैं, जहाँ पर स्कूल बिल्डिंग हम बनवाने जा रहे हैं, वहाँ की लोकेशन क्या है, क्या कहा, वहाँ की लोकेशन क्या है, ये बहुत मायने रखती है। हुँ?
विद्यालय भवन किस जगह स्थित हो, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जिस पर प्रत्येक संस्थापक को गंभीरता से विचार करना चाहिए। स्थिति का चुनाव करते समय निम्नलिखित तथ्यों को भी ध्यान में, किस प्रकार से चुने। हमने कहा कि कल को अगर आपको स्कूल खोलना है तो आपको कैसी जगह पे स्कूल खोलना होगा, ये आप हमसे सीखो आज। क्या मैम, पहला है कि स्थिति स्थानीय तथा शैक्षिक आवश्यकताओं के अनुकूल हो, भूमि समतल होनी चाहिए, आसपास की भूमि कुछ ऊंची हो जिससे वर्षा का पानी वहां पर ना भर सके, सीलन ना हो। पास में ये नहीं कि कोई गंदा नाला या तालाब, पोखर तथा नदी आदि ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। <clears throat> क्यों? क्योंकि देखो तालाब वगैरह का पानी क्या है, ठहरा हुआ पानी होता है, फिर उसमें मच्छर हुआ, बच्चे को काट लिया, तो बहुत सी चीज़ें होती हैं ना। मतलब अच्छा पर्यावरण हो, ये गंदगी नहीं होनी चाहिए। स्थित नगर तथा उद्योगों के कोलाहलपूर्ण वातावरण से दूर हो, यानी कि ऐसा नहीं है कि आप शोरगुल वाले चौराहे के बगल में स्कूल खोल दो ना, किंतु कितनी भी दूरी होगी स्थानीय छात्रों को पहुंचने में असुविधा हो। उसके अंदर भूमि के क्षेत्रफल का ध्यान रखना चाहिए। भूमि वर्तमान तथा भावी विकास की आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने एक तीस बच्चों के बैठने के कमरे में साठ बच्चों की क्लासेस लगवा रखी हैं, ये नहीं होना चाहिए। प्रॉपर स्पेस होना चाहिए। पीने के पानी में ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मल पानी पिला दे रहे हो, आर ओ या आर ओ क्या मतलब आर ओ वाले जो पानी के वो होते हैं ना, वो हर क्लास के बाहर उस तरीके की चीज़ें होनी चाहिए, है ना। पानी के पीने की सुविधा का ध्यान रखना भी ठीक रहता है। नगरों में जहाँ पानी नल से उपलब्ध हो सकता है वहाँ तो ठीक है, नहीं तो देखा देखना चाहिए कि भूमि पर पीने योग्य मीठा पानी मिलता है अथवा नहीं। वातावरण जो है वो स्वास्थ्यप्रद, नैतिक एवं स्वच्छ होना चाहिए। आसपास सिनेमाघर या बाजार ना हो जिससे बच्चों में या शिक्षा में असुविधा हो, है ना। विद्यालय की स्थिति का चुनाव करते समय भावी विकास योजनाओं का सदैव ध्यान रखना चाहिए। अगर मैं भवन की बात करूं तो भवन में भी कुछ प्रकार की चीज़ें होती हैं, जैसे भवन निर्माण में स्वास्थ्य संबंधी विषयों को ध्यान में रखा जाए। क्या मेन होता है कि जो भी स्कूल बिल्डिंग हो उसमें प्रॉपर प्रकाश और हवा, इनकी पूर्ण सुविधा होनी चाहिए। भवन विद्यालय की अनेक आवश्यकताओं के लिए प्राप्त हो। भवन सुनियोजित होना चाहिए, बाद में तोड़फोड़ करके उसमें परिवर्तन भी करके वैसे तथा सुविधाजनक होना चाहिए। विद्यालय प्रांगण में आपकी कैंटीन, फूलों की दुकान, व्यायामशाला आदि का भी प्रावधान रखा जाए। भवन में आपका शौचालय, साइकिल स्टैंड, पीने के पानी का कक्ष, स्टाफ रूम, मनोरंजन कक्ष, इन सब का भी प्रावधान होना चाहिए। स्थान अभाव के कारण दो मंजिला भवन भी बनाया जा सकता है, किंतु इस स्थिति में सीढ़ियाँ काफ़ी चौड़ी तथा पर्याप्त स्थान पर हो। ये नहीं कि आप घर के जैसी छोटी छोटी स्टेयर्स दे दो, नहीं, प्रॉपर चौड़ी चौड़ी स्टेयर्स होनी चाहिए ताकि एक एक बार में चार चार तीन तीन बच्चे भी चढ़ सकें। पुस्तकालय कक्ष जो होता है वो भवन के एकांत स्थान पर हो, ना कि शोर वाले है ना, क्योंकि जब बच्चा पढ़ रहा होगा तो उसको शांत वातावरण चाहिए। भवन को सुरम्य, आकर्षक तथा रमणीय बनाने का प्रयास करना चाहिए और इसके लिए उद्यान, पेड़, सड़क, घर, इसके मैदान की व्यवस्था की जानी चाहिए। कक्षा कक्ष की अगर मैं बात करूँ तो विद्यालय भवन में कक्षा कक्षों की स्थिति, आकार तथा संख्या का भी ध्यान रखना आवश्यक है। इन बातों के लिए काफ़ी दूरदर्शिता की आवश्यकता पड़ती है। कक्षा कक्ष काफ़ी लंबे चौड़े हों, कक्षा कक्ष जो हो वो लंबे लंबे ना हो, उनकी लंबाई चौड़ाई प्रॉपर हो। इसके पीछे के छात्र लेखन पट को नहीं देख सकेंगे। सामान्यतः चालीस पचास छात्रों के लिए तीस बाई चौबीस फुट के कमरे पर्याप्त रहते हैं। कमरों की ऊंचाई भी यथेष्ट होनी चाहिए। कमरों में आवश्यक मात्रा में दरवाजे, खिड़कियां, रोशनदान और अलमारियां रखी हुई होनी चाहिए। जैसे है ना, नगरीय क्षेत्रों में उनमें बिजली की व्यवस्था भी होनी चाहिए और विशिष्ट कक्ष जो होते हैं, जैसे लाइक आपकी लैब हो गई, भूगोल कक्ष हो गया, विज्ञान कक्ष हो गया, गृह विज्ञान कक्ष, मनोरंजन कक्ष आदि की रचना पर आवश्यक तथ्यों का ध्यान रखना चाहिए। इनमें कमरों की खिड़कियां कमरे के फर्श से साढ़े तीन फुट के करीब ऊंची हों और ऊपर छत के पास छोटे-छोटे रोशनदान भी होने चाहिए जिनमें प्रकाश मुख्य रूप से बाईं ओर से आए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपका क्या कह रहा है, स्कूल जो है आपका यानी कि विद्यालय पुस्तकालय से आप क्या समझते हैं, लाइब्रेरी से आप क्या समझते हैं कुल मिला के, और पुस्तकालय के उद्देश्य एवं लाभ क्या है, यानी कि लाइब्रेरी के गोल्स एम्स क्या हैं और लाभ यानी कि क्या उसके फायदे हैं। हम्म तो देखो भैया विद्यालय पुस्तकालय आप सभी ने भैया स्कूल लाइब्रेरी में बैठ करके खूब मज़े किए होंगे। मज़े का अर्थात पढ़ाई के साथ साथ और भी सब चीज़ें है ना, बिल्कुल साइलेंट होकर के पढ़ना, चीज़ें सीखना, नई नई बुक्स पढ़ना, तो इसका क्या रोल था और पुस्तकालय के उद्देश्य एवं लाभ का भी वर्णन करना है। तो देखो भैया विद्यालय में पुस्तकालय का बड़ा महत्व होता है। वास्तव में प्रधानाचार्य विद्यालय का मस्तिष्क है। भैया अब यहाँ पर क्या बता दिया गया, कौन मस्तिष्क है विद्यालय का, तो प्रधानाचार्य। अध्यापक नाड़ी संस्थान है और पुस्तकालय उसका क्या है भैया, हृदय है। पुस्तकालय बौद्धिक एवं साहित्यिक अभिवृद्धि का स्थान होता है। पुस्तकालय में ही बालक मानवीय ज्ञान तथा अनुभवों की निधि प्राप्त करता है। ये नवीन ज्ञान की खोज का केंद्र होता है। पुस्तक अनेक महान चिंतकों के अनुभव तथा विद्वानों को सुव्यवस्थित संग्रह होती है। ये संग्रह भौतिक तथा आध्यात्मिक विकास में उल्लेखनीय सहयोग प्रदान करता है। वास्तव में पुस्तकालय एक बौद्धिक प्रयोगशाला है जहां हम अपनी बुद्धि के विकास हेतु सतत प्रयास करते हैं। पुस्तकालय हमारे मस्तिष्क को स्वच्छ एवं पोषक भोजन प्रदान करने वाला सुव्यवस्थित भोजनालय है। ये हमारी शैक्षिक दक्षता में वृद्धि करने का केंद्र भी है। पुस्तकालय हमें पुस्तक पढ़ने का सुअवसर प्रदान करता है। हम अनेक पुस्तक निजी तौर पर क्रय नहीं कर सकते हैं, है ना, इसके लिए पुस्तकालय बड़े उपयोगी होते हैं। वैसे बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं जैसे रिच डैड पुअर डैड आपने पढ़ी होगी ना, है ना, तो कुछ बुक्स हैं जो आप नहीं भी खरीदोगे लेकिन लाइब्रेरी में बैठ के आराम से पढ़ के ज्ञान ले सकोगे। पाठ्य पुस्तकें सीमित ज्ञान देती हैं, सीधी सी बात है। जो आपके पाठ्य पुस्तकें हैं भैया फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, वो तो सीमित ज्ञान देंगे आपको। जब अध्यापक किसी ज्ञान को व्यापक करना चाहता है तो पुस्तकालय उसका सहायता करता है। पुस्तकों की विविधता एवं उनके रखने का क्रम एवं व्यवस्था हमें पढ़ने में सुविधा प्रदान करती है। संदर्भ पुस्तकें विवादग्रस्त विषयों को स्पष्ट करने में सहायक होती है। विभिन्न प्रकार की पुस्तक पत्रिकाओं आदि की व्यवस्था व्यक्तिगत स्तर पर नहीं हो सकती, इसकी सुविधा पुस्तकालय को ही दे दी जाती है। हम्म, ये आपको पुस्तकालय ही दे पाता है। पुस्तकालय छात्रों के लिए बहुत बड़ा उपयोगी है। कैसे छात्र यहाँ आकर पाठ्य पुस्तकों के अलावा अन्य संबंधित पुस्तकें पढ़कर अपने ज्ञान भंडार में वृद्धि करते हैं। वे यहाँ आकर विविध पुस्तकों के अध्ययन में रुचि जागृत करते हैं और साहित्य अध्ययन के सुअवसर प्राप्त करते हैं। पुस्तकालय छात्रों में स्व अध्याय की प्रवृत्ति जागृत करने में बड़े सहायक होते हैं। पुस्तकें बालकों के सामने ज्ञान तथा विचारों का एक भंडार प्रस्तुत करती हैं और जिसके उनके दृष्टिकोण का विकास भी होता है। पुस्तकालय बालकों के लिए मनोरंजक साथ में पुस्तकों की व्यवस्था करता है। इससे वे अपने विश्राम के समय का सदुपयोग करना सीखते हैं। पुस्तकालय बालकों में मौन वाचन की आदत का विकास करता है, क्योंकि वहाँ पर आप शोर नहीं कर सकते हो ना लाइब्रेरी में, तो आपको मन में पढ़ना होता है। मन में पढ़ने की जो ये आदत है <clears throat> यहाँ से बच्चा बहुत अच्छे तरीके से डाल सकता है। अब देखो, शिक्षण की आधुनिकतम पद्धतियाँ जैसे आपकी डाल्टन विधि, वाद विवाद पद्धति, योजना पद्धति आदि की सफलता के लिए विद्यालय में पुस्तक का होना नितांत आवश्यक है। पुस्तकालय के उद्देश्यों की अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले छात्रों में विविध साहित्य की क्रमबद्ध सुव्यवस्था करना, छात्रों में स्वास्थ्य साहित्य के अध्ययन के प्रति रुचि जागृत करना, छात्रों में स्वाध्याय तथा मौन वाचन की आदतों का विकास करना, बच्चों में ज्ञान को व्यापक बनाने के साधन जुटाना, साथ में पाठ्य पुस्तकों के अलावा अन्य संबंधित पुस्तकें, पत्र पत्रिकाओं आदि की व्यवस्था करना, शिक्षकों के लिए उच्च स्तरीय साहित्य की व्यवस्था करना और छात्रों के लिए शब्द भंडार बढ़ाने के लिए शब्दकोश तथा अतिरिक्त ज्ञान बढ़ाने के लिए संदर्भ पुस्तकें जुटाना, कक्षा में दी गई सामान्य सूचना की अभि में अभिवृद्धि करना तथा पुस्तकों को सही ढंग से प्रयोग करना सीखना, छात्रों को स्वतंत्र एवं मौलिक चिंतन करने के प्रशिक्षण भी प्रदान करना। ये सब आपके क्या पुस्तकालय के कार्य। पुस्तकालय से होने वाले लाभ क्या हैं? देखो, पुस्तकालय से लाभ तो बच्चों में बहुत है, है ना। वो पुस्तकें पढ़ेंगे तो नो डाउट कि पुस्तकों से तो बच्चों को ज्ञान होगा ही होगा, और साथ में बच्चा जैसी बुक चाहे वैसी बुक एकदम, अगर उसका हिस्ट्री पढ़ने का मन है तो वो, वो पुस्तक पढ़ेगा, किसी का <clears throat> आर्ट्स से संबंधित जो ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट पढ़ने का मन है तो वो उस प्रकार की पुस्तक पढ़ेगा। तो पुस्तकालय से लाभ बहुत है। विद्यालय में अच्छे पुस्तकालय का होना <clears throat> अत्यंत आवश्यक होता है। पुस्तकालय के महत्व की चर्चा करते हुए <clears throat> माध्यमिक जो शिक्षा आयोग है वो क्या लिखता है कि व्यक्तिगत कार्य, समूह प्रयोजन कार्य, शैक्षणिक व मनोरंजन कार्य तथा पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं के अच्छे तथा दक्ष पुस्तकालय का होना आवश्यक है। छात्रों की रुचियों का विकास, उनके शब्द भंडार का वर्धन तथा कक्षा में अर्जित ज्ञान की वृद्धि करना, ये सब इस बात पर निर्भर करता है कि छात्रों का पुस्तकालय में कितने साधन उपलब्ध हैं। और इसके अलावा पुस्तकालय के और भी लाभ हैं। क्या लाभ हैं? तो देखो और क्या लाभ है भैया कि छात्रों को अतिरिक्त अध्ययन सामग्री सरलता व सहजता के साथ उपलब्ध हो जाती है। यानी कि जो चीज़ बच्चों के सिलेबस में नहीं है, कोर्स में नहीं है, जब वो उनको भी बहुत आसानी से पढ़ता है तो नई नई चीज़ें सीखता है।
अच्छे पुस्तकालय छात्रों में अध्ययन संबंधी स्वस्थ आदत का विकास करते हैं, यानी कि देर तक रीडिंग कैपेसिटी है ना, और मन में पढ़ने की आदत, ये सब चीज़ें बच्चे के अंदर डेवलप होती हैं। पुस्तकालय छात्रों को पुस्तकों के उचित प्रयोग का प्रशिक्षण देते हैं। पुस्तकालय से ही वह सीखते हैं कि पुस्तकों को ठीक प्रकार से किस प्रकार रखा जाता है, यानी कि एक जब लाइब्रेरी बच्चा जाता है तो उसको पता चल जाता है कि बुक्स को स्टैंड में किस प्रकार से रखना है, किस प्रकार से निकालना है, ये सब एटिकेट्स भी बच्चा वहाँ से सीखता है। पुस्तकालय अवकाश के समय का सदुपयोग करने का सबसे अच्छा साधन, मान लीजिए कोई टीचर नहीं आया, उस समय अगर आप लाइब्रेरी में जा कर के पढ़ रहे हैं तो ये भी आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। छात्रों के व्यापक दृष्टिकोण का विकास होता है, छात्रों में मौन पठन की आदत का विकास होता है। पुस्तकालय उन मूल्यवान वस्तुओं को की व्यवस्था करते हैं जिन्हें अध्यापक या छात्र स्वयं क्रय नहीं कर सकते। छात्रों में स्वस्थ साहित्य पढ़ने की आदत का विकास होता है और पुस्तकालय से आधुनिकतम साहित्य का परिचय प्राप्त होता है। ये एक ही समस्या पर अध्ययन हेतु अनेक पुस्तकें उपलब्ध हो जाती हैं। ठीक, तो यहाँ से अल्टीमेटली आपने छः Long Answer कर ली। अब बारी है शॉर्ट आंसर की, जो हम आपको कल करवा रहे होंगे। और उससे पहले हम चाहेंगे कि भैया मॉडल पेपर जिन बच्चों ने कोर्स लिया है वो चूकेंगे नहीं बिल्कुल भी। मॉडल पेपर लगा दीजिए, क्योंकि ऑर्डिनरी स्टडी तो यूट्यूब पे हर आदमी कर सकता है। अगर आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर लाने हैं तो उसके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको स्टडी भी करनी होगी, है ना, समथिंग न्यू जिसे आप कह सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा भैया, उसके लिए आपको सिंपल सी बात है, मॉडल पेपर और ये सब जैसी चीज़ें सॉल्व आउट करनी होंगी। तो अगर अभी तक आपने PG Point पे कोर्स नहीं लिया तो PG Point एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए, रेफरल कोड में PG Point डालिए और जा कर के वहाँ पर मॉडल पेपर अवेलेबल सब कुछ है, आप ले सकते हैं। उसके बाद PG Point के नाम से हमारा TELEGRAM CHANNEL है, यहाँ से भी जुड़ सकते हैं। और उसके अंदर PG Point ऑफिशियल के नाम से हमारा इंस्टाग्राम आईडी है, आप हमसे वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। तो ये थी एक छोटी सी बात। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास के माध्यम से। क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना नहीं भूलिएगा। और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर जो हमने करा कराने हैं कल, तो लॉन्ग आपको कैसे लगे, उनकी जो भी चीज़ें हमने कैसे समझाई, इसको आप कमेंट सेक्शन में बताना नहीं भूलिएगा। ठीक है, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, क्योंकि ऐसे अगर हम आपके कमेंट्स लेंगे ना तो बच्चे जो बाद में क्लास देखते हैं उनको डिस्टर्बेंस होता है, बहुत बड़ी शिकायत आई है, इस वजह से हम ऐसा नहीं करते हैं। ठीक है, जो भी आपको पूछना है वो आप लाइव चैट में आकर के पूछ, उसमें वीडियो अपलोड हो जाने के बाद में कमेंट सेक्शन में आकर के पूछिए, या एक दिन लाइव सेशन रख लेंगे उसमें पूछिएगा। ठीक है, तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, love you all, love you my dear class.